हलो गैस आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन मंदी जो बिर्यानी को भी टकर देने वाली है यह चिकन मंदी अगर हमारी रेसिपे आपको पसंद आई तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना चलिए अब हम चिकन मंदी बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हमने चिकन अच्छे से धो के ले लिया है इसमें हम सभी चिकन में कट लगा लेंगे और यह चार बड़ बड़े पीस लिये हमने चिकन के अब देखिए सभी चिकन में हमने अच्छे से कट लगा लिया है अब इसके लिए हम एक मसाला बना के तैयार कर लेंगे इसके लिए हमने दो चम्मच जीरा लिया है अब ये तीन-चार कल्मी है इसको ले लिए हमने पर कल हमे ने जाय पत्री है विरे दो बड़ा यृ causaah है सत्त होक्रों यह दशां करते हो और यह लॉंग है पाट को हम शांटाइब कि कीरद चेंट अब जा उई की अब इन को हम पीस लेंगे इसका एक पौडर बना के तयार कर लेंगे देखीया में जुआ हमें आधाव में में दालेंगे ए हम और शेट मन सब्दाभ तरद्ली हम सेट्व में। को प्रीमके पेस्ट भूदालेंगे और एक निवु का रस डाल देंगे और आदा काटोरी है इसमें हम दरी डालेंगे और इसमें हम आदा काटोरी तेल डाल देंगे अब यह थोड़े से पानी में हमने केसर डाल के रखा था और इसको हम डाल देंगे जिस इसका कलर अच्छे से आ जाए और इसमें हम आजा चमच फुट कलर रा लेंगे और इन सब को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह देखिए अच्छे से यह मिक्स हो गया अब इसको हम टिकन में अच्छे से लगा देंगे हाथों से लगाएंगे ताकि मसाला अंदर अच्छे से चाला जाए फिर इसको हम दो-तिन घंटे के लिए मेरिनेट करके रख देंगे अब इसको हम मेरिनेट करके दो-तिन घंटे के लिए रख देते हैं अब देखिए दोतीन गंटे हो गया है अब इसको हम स्टीम करेंगे एक गंग में हमने पानी लेए है उसके उपर हम चल्नी रख देंगे जब पानी अच्छे से गरम खौल जाएंगा तो उसको चल्नी को उपर हम चिकन को रख देंगे और इसको कम से कम 20 मिनट तक हम ढख देंगे ताकि चिकन अंदर से थोड़ा अच्छे से सॉफ्ट हो जाए अब देखिए यह चिकन का पानी का उसको हम ठेके में नहीं हम इसको हम चानल में डालेंगे अब चिकन को हम प्राइब लेते हैं आदा पेल और आदा घी डालेंगे हम प्राइब देखिए अब देखो हमारे चिकन भी अच्छे से प्राइब हो गया है अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेते हूं अब हम इसका चाहोई बनाके तयार कर लेते हैं अब यह वही तेल में हम थोड़े खड़े गरम मसाले दालेंगे तेज पत्ता है कल्मी है काली मिर्च है लॉंग है हलका साइसे हम रोष्ट होने देखें इसके बाद हम च्याप करी प्यास दाल देंगे प्यास को हरका सा बहुन देंगे इसमें अब हम एक कमा सहजीरा दाल देंगे तो इसमें हम अद्राख लशन का पेस्ट दाल देंगे दो चम्माचा यह हम अद्राख लशन का इसमें पेस्ट दाल देंगे इसमें अच्छे से बहुन लेते हैं मसालों के साथ इसमें दो तुम अब इसमें हम एक चमत मिर्ची पॉबर बालेंगे, आदा चमत इसमे हम हल्दी पॉबर बालेंगे अब देखे मसाला ब्रक्षे से भून रहा है, इसमें फिगूल भी बहुत अच्छी आ रही हो अब इसमें हम पानी जालेंगे हम ने 3 गञ्श चानवर लिया थे, पचाल घ्री पानी डालेंगे इसमें एक इसमें पहले भानी बालेंगे, अब भी रख जालेंगे अब देखे लियंगे तक् Abg अब घ्री नहारador कथ अब बहूरक्य नहांदा ग्वां हम इसमें हम अपटी अब अब करते हम ona ऐगा है करने और यह दो से ज्टिक poems हम चावल चावल दाल देते हैं अब ज्टिक जुत पकर करेते हैं हम एक पानी को शुप देखिए से दृतकर मतल है अब देखो हमने दस मिनट पहाग के रख दिया को अब यह हमारे चावल भी हो चुके हैं मंदी चावल देखो कितने करफरे बने हैं अलग-अलग खिले-खिले बने हैं चावल अब झाल को फड़ कर देते हैं अब हमने चंच प्रिकों रख देंगे इसके इसके उपर हमें एक समोग फ्लेवर देंगे कि इसमें हमने काटोरी बना के रखी इसमें ये कोईले को डाले हैं कोईले के ऊपर हम थोड़ा सा बटर दालेंगे और उसके बाद पुरांच हम धपन से इसको ढ़ाग देंगे कोईले में दसकंदा मिलर बादी से खोलेंगे इसमें पाजू किष्मिस और बादा चिकन मंदी के साथ खाने के लिए हम एक चट्मी बना के तयार कर लेके हैं इसमें हमने पाच्छे लसन की कर ली दो तिन हरी मिर्ची और ये प्रमाटर है और ये घंया पत्ती है और आज़ा चमस हम लमक डाल देंगे और उपर से हम एक नी चिकन मंदी के लिए चट्मी बनके तयार है देखी गैज ये चिकन मंदी बनके तयार है इसे हमने एक प्लेट कर निकाल के थोड़ा सा सजा लिया था जिसका हम वीडियो नहीं बना पाए उपर से हमने काजू और बादाम को भी दाल दिया है और टामाटर प्यास की अपर मिलते गाई अगली नही रसिक साथ आला